हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Michelle और आप मुझे देख रहे हैं Learnex पर, जहां हम सीखते हैं English Hindi के थ्रू। तो आज मैं आपके लिए लाई हूँ टेन ऐसे कॉमन सेंटेंसेस जो आप किसी भी कॉन्वर्जेशन में यूज़ कर सकते हैं। क्या आपके साथ ऐसा होता है आप किसी से बात कर रहे हैं पर आपको पता नहीं आप उनसे सवाल कैसे पूछें? अगर आप उनसे पहली बारी मिल रहे हैं, आप उनका धन्यवाद कैसे करें, राइट? उनसे माफ़ी कैसे मांगें और टाइम के लिए कैसे पूछें? जी, ऐसे बहुत सारी सिचुएशंस होती है जहाँ पे हम कॉमन English सेंटेंसेस को कई बार यूज़ कर सकते हैं। तो आज के इस लेसन में मैं ऐसे ही कुछ सेंटेंसेस लाई हूँ आपके लिए। आइए शुरुआत करते हैं। हमारा पहला सेंटेंस काफ़ी सिंपल है, वो है हाउ इज़ इट going. इसका मतलब होता है सब कैसा चल रहा है। ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे मैंने हाउस में डब्ल्यू और एस को ज्वाइन किया है। इसका मतलब है ये एक्चुअली how is था जो कि एक कॉन्ट्रैक्शन बन के बन गया है हाउ इज़ इट going, यानी सब कैसा चल रहा है। इसको आप एक और तरीके से पूछ सकते हैं, आप कह सकते हैं what are you up to, आजकल तुम क्या कर रहे हो। और इसी के साथ हम अपने नेक्स्ट फ्रेज पे बढ़ते हैं। इसका जवाब हम दे सकते हैं नथिंग मच, कुछ खास नहीं चल रहा है, ओके? और अगर कुछ अच्छा चल भी रहा है तो आप आप बता भी सकते हैं। इसी के साथ आप कहेंगे nothing much but thank you, या फिर thanks so much. Thanks so much एक और तरीका है थैंक यू कहने का। आप दोनों में से किसी को भी यूज़ कर सकते हैं। ऑल राइट, इसी के साथ अपना नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं। इमेजिन कीजिए आप अपने फ्रेंड के हस्बैंड से पहली बार मिल रहे हैं और आपकी फ्रेंड अपने हस्बैंड के बारे में हर वक्त आपको बताती रहती हैं। तो जब आप उनके हस्बैंड से पहली बार मिलेंगे, आपने ऑलरेडी उनके बारे में काफ़ी कुछ सुन लिया है। ऐसी सिचुएशन में आप उन्हें ये कह सकते हैं, आप कह सकते हैं I heard a lot about you, मैंने आपके बारे में बहुत सुना है। ओके, इसमें हमने आई को ज्वाइन किया है, ये है आई हैव, जो बन गया है I heard a lot about you. All right, इसी के साथ आगे बढ़ते हैं। अगर आप कहेंगे I heard a lot about you, हो सकता है सुनने वाला आपको कहे आई रियली अप्रिशिएट कि आप मेरी इतनी तारीफ़ कर रहे हैं। अप्रिशिएट का मतलब होता है मैं मतलब धन्यवाद करता हूँ कि आप मेरी इतनी तारीफ़ कर रहे हैं। So this is in a way to up to say thank you कि किसी ने आपकी इतनी तारीफ़ की। इस वर्ड को हम कहते हैं अप्रिशिएट जी, इसमें जो स्ट्रेस है वो यहाँ पर आएगा। हम एप्रिशिएट नहीं बट अप्रिशिएट कहते हैं। और हमारा नेक्स्ट सेंटेंस तो सबसे सिंपल है I am sorry आप सोच रहे होंगे कि इस लिस्ट में ये सेंटेंस क्यों है, क्योंकि ये तो आपको ऑलरेडी पता है। वेल, मैंने यहाँ पे सिर्फ इसलिए डाला है क्योंकि मैं इसकी कॉन्ट्रैक्शन पे फोकस करना चाहती हूँ। I am का मतलब होता है I am और इसको आप कहेंगे I am I've house okay इस तरीके से आप कॉन्ट्रैक्शंस बना सकते हैं और English में और फ्लुएंट साउंड कर सकते हैं। ओके हमारा नेक्स्ट सेंटेंस है what do you think अब इमेजिन कीजिए आप अपनी फ्रेंड से बात करें और आप उनसे बात करें कि आप अपने घर में अपने बेडरूम में पेंट करना चाहते हैं। आप कंफ्यूज्ड हैं कि आप वाइट चूज़ करें या ब्लू चूज़ करें। तो आप अपनी फ्रेंड से पूछते हैं what do you think should I go for white or blue ji what do you think का मतलब होता है तुम्हारा क्या ख्याल है। इसको हम यूज़ करते हैं ओपिनियन के बारे में पूछने के लिए, यानी किसी का क्या ख्याल है। So once again what do you think यहाँ पे आप डू और यू को जोड़ के बोल सकते हैं what do you think all right हमारा नेक्स्ट सेंटेंस है दैट साउंड्स ग्रेट अब अगर आपकी फ्रेंड आपको जवाब देगी I think you should go for blue तो आप कह सकते हैं या दैट साउंड्स ग्रेट यानी कि तुम जो कह रही हो वो बहुत अच्छा है। तो ये होता है ये कहने के लिए कि आपको किसी की बात बहुत पसंद आई है। यहाँ पर आप ग्रेट को थोड़ा ज़ोर से और फोकस के साथ कहेंगे ताकि सुनने वाले को पता चले कि आप काफ़ी खुश हैं। तो आप कहेंगे दैट साउंड्स ग्रेट और अगर आप चाहें आप अपने हाथ से थम्स अप भी करके दिखा सकते हैं ताकि सुनने वाला आपको अच्छे से समझ पाए। नाउ लेट्स मूव ऑन और अपना नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं। हमारा नेक्स्ट सेंटेंस है गिव it a go okay फिर से सुनिए गिव इट अ गो अगर मैं इस सेंटेंस को थोड़ा क्विकली बोलती हूँ तो ये वर्ड ये वर्ड्स एक साथ सुनाई देते हैं गिव इट अ गो यहाँ पर मैंने इट और अ को ज्वाइन किया और मैंने कहा है गिव इट अ गो अब आप सोच रहे होंगे इसका मतलब क्या है। यहाँ पर गो का मतलब है ट्राई, तो आप कहेंगे give it a try give it a go कुछ लोग इसको ये भी कहते हैं गिव इट अ शॉट मतलब ट्राई तो करके देखो। तो आप कहेंगे, आपने अपनी दोस्त से पूछा should I go for white or blue what do you think आपकी दोस्त ने कहा maybe you should go for blue and you say yeah that sounds great but I think it does not it will not suit my house शायद वो कलर मेरे घर पे सूट नहीं करेगा। तो आप कहेंगे give it a go at least try तो करके देखो। ओके नाउ विद दैट हम अपनी लास्ट टू फ्रेजेस पर पहुंच गए हैं, जिसमें से पहला फ्रेज है हैंग ऑन अ सेक। कभी ऐसा हुआ है कि आप फ़ोन पर किसी से बात कर रहे हैं और सडनली आपकी बेल बज जाए, टिंग टोंग, तो आप जिससे बात कर रहे हैं उसको आप होल्ड करो बोलने की जगह कह सकते हैं हैंग ऑन अ सेक, मतलब एक सेकंड रुको। शायद आप समझ गए होंगे कि यहाँ पे सेक का मतलब है सेकंड और हैंग ऑन का मतलब है रुको। तो आप कह सकते हैं हैंग ऑन अ सेक, एक सेकंड रुको। ऑलराइट, इस तरीके से आप इस फ्रेज को यूज़ करेंगे। और हमारी लास्ट फ्रेज है running out of time. Well, देखा जाए तो ये मेरे साथ हो रहा है, अभी मुझे कहीं जाना है इसलिए I am running out of time. क्या आप समझे मैं क्या कहना चाहती हूँ? यानी मेरे पास बहुत कम समय है। It means I don't have much time. या फिर आप कह सकते हैं मेरा समय भागा जा रहा है, यानी मेरे पास बिल्कुल समय नहीं है। उसको आप English में कहेंगे रनिंग आउट ऑफ टाइम। और अगर आप ध्यान से सुनेंगे यहाँ पे ऑफ बिल्कुल सुनाई नहीं देता है, हम कहते हैं रनिंग आउट ऑफ टाइम। जी, आप इसको कह सकते हैं रनिंग आउट ऑफ टाइम और रनिंग आउट ऑफ टाइम, जैसे आपको कंफर्टेबल हो। तो इसी के साथ दोस्तों आपने सीखी हैं टेन ऐसे सेंटेंसेस जो आप किसी भी कॉन्वर्सेशन में यूज़ कर सकते हैं। थैंक यू सो मच मेरे साथ जुड़े रहने के लिए। आई होप आप इन सेंटेंसेस को अपनी डेली कॉन्वर्सेशंस में यूज़ करेंगे और English और फ्लुएंटली बोल पाएंगे। See you very soon. Take care. Till then, keep learning English. Bye bye.